हेलो, हाय, नमस्ते। Love Infinite चैनल में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद है। Dark night of the soul से अगर आप गुजर रहे हैं तो बहुत ही डिस्टर्बेंस वाली रात होती है, दिन होते हैं, वो समय बहुत ख़राब चल रहा होता है। कई बार हम ASTROLOGY से भी जान सकते हैं कि आपका the dark night of the soul कितने समय तक रहने वाला है और क्या रीज़न है और इसकी क्या remedies हैं, ठीक है। लेकिन अभी इस वीडियो के थ्रू मैं आपको बस ये बता देती हूँ कि स्पिरिचुअल जर्नी के साथ आपको बहुत सारे एक्सपीरियंसेस होते हैं dark night of the soul के। एक्चुअली किसी ने मुझसे सवाल पूछा है कि dark night of the soul, sorry Dolly ji ने सवाल पूछा है कि dark night of the soul क्या एक बार से ज़्यादा हो सकता है जीवन में किसी को भी, चाहे वो स्पिरिचुअल जर्नी में है या ट्विन फ्लेम जर्नी में है, ठीक है। ट्विन फ्लेम जर्नी को बिल्कुल अलग मत समझिए, ये एक स्पिरिचुअल जर्नी ही है। और अगर आप ये सोचते हैं कि हम तो एक साधु हैं, संन्यासी हैं, साधक हैं, गुरु हैं, प्रीचर हैं, तो फिर हम इस तरह के संबंध में या रिलेशनशिप में नहीं पढ़ सकते, नहीं पढ़ना चाहिए, ये गलत है। और हम पढ़ क्यों गए अगर हम, हमारा ध्यान इस तरफ है तो। तो देखिए, अगर आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं, आप डिवाइन जर्नी में हैं, तो डिवाइन आपको अगर मिला रहा है तो वो तो मिलना ही होगा आपको। और पर्पस फिर वही होता है कि आप अपने मेन पर्पस पे टिके रहें। अब आप कहेंगे कि अगर हम साधु हैं, संन्यासी, हम तो दूसरों को राह दिखा रहे हैं, तो ये क्यों आ गए हमारे जीवन में, अब हमें और कौन सी राह देखनी है। बेसिकली देखिए, हर किसी के जीवन में, ह्यूमन लाइफ में होता ही है, जो आपका चाइल्डहुड होता है उसमें कुछ ना कुछ ट्रॉमास कहीं ना कहीं से आपके विद्यमान रहते हैं। किसी ने कुछ कहा या किसी भी तरह से कोई भी तरह के अब्यूजेस हुए हैं, हर तरह के अब्यूजेस, पेन, फिजिकल पेन और इवन, um, फाइनेंशियल पेन, ये सब कुछ आपने जो देखा है वो सारे क्राइसिस और ट्रॉमा से गुजरते हुए वो आपके एक्सपीरियंसेस आपको, अ, बरीड रहते हैं, दबे हुए रहते हैं, उसको सरफेस पे लाकर उसको ख़त्म करना चाहते हैं। मतलब बेसिकली जो ह्यूमन बीइंग का पात्र है वो साफ होना चाहिए। आपको साफ नीट एंड क्लीन करने आए हैं वो। आप चाहे साधक हैं, आप कहेंगे हम साधक हैं, लेकिन आप हो सकता है कि रात के समय आपको कुछ अजीब ही बेचैनी होती हो, ये क्यों हो रहा है, क्यों हो रहा है। अभी आप मिले हैं अपने ट्विन फ्लेम से तो कुछ ना कुछ तो रीज़न है ना। तो हो सकता है कि जस्ट आप ऊपरी तौर से सारे काम कर रहे हैं, हर कोई ऊपरी तौर से हर तरह के काम, सारे काम कर रहा है। सिर्फ एक तपस्वी ही होता है जो कि, आ, उसको घर, गाड़ी, कपड़े इवन अपने जो पहने हैं उससे भी कोई मतलब नहीं है, मैं कैसा दिख रहा हूँ उससे भी कोई मतलब नहीं है। वहाँ पर वो अपने आप को, अपने चाइल्डहुड ट्रॉमास को बिल्कुल पूरी तरीके से हैंडल कर सकते हैं। लेकिन हम लोग जो बीच में फंसे होते हैं ना कि हमें, अम, थ्री डी वर्ल्ड में भी रहना है, फाइव डी में भी रहना है, कुछ, अ, थोड़ा सा नेम फेम भी चाहिए, पैसा भी चाहिए और गृहस्थ में भी जाना चाहते हैं, बहुत सारी बातें होती हैं ना, सबकी अलग-अलग कंडीशंस होती हैं।
तो ऐसे में पूरी तरीके से नीट एंड क्लीन नहीं हो पाते हैं, इस वजह से dark night of the soul निकल कर आती है हमारे पास। हाँ, डॉली जी ने पूछा था क्या एक बार से ज़्यादा भी हो सकती है? जी हाँ, हो सकती है, क्योंकि dark night of the soul में आप बिल्कुल विक्टिमाइज मेंटालिटी में आ जाते हैं, बहुत ही सैड सॉन्ग सुनने लगते हैं, बहुत ही सैड मेंटालिटी हो जाती है, मेरा कोई नहीं है, मैं किसी का नहीं हूँ, कोई मुझे नहीं चाहता, इस तरह की फीलिंग्स लगातार गहराती चली जाती है और ये डिप्रेशन के शिकार हो सकते हैं आप, है ना। तो डिप्रेशन से निकलना ही बहुत ज़रूरी है। डिवाइन फेमिनाइन इन सारी चीज़ों से होकर गुजरती हैं, इन सभी स्टेप से सैडनेस भी आती है, होपलेसनेस भी रहती है, सुसाइड की भी फीलिंग्स आती हैं, बहुत ही बहुत ही बहुत बुरा समय चल रहा होता है। लेकिन इस चीज़ से आप ये मत समझिए कि dark night of the soul हमेशा के लिए बनी रहेगी। एक बार आया, दो बार आया, ठीक है, एक बार जीवन में एक बार, दो बार, तीन बार भी कैसे आ सकती है dark night of the soul? वो समटाइम नेचुरल कैलामिटीज से भी आ सकती है। अचानक भूकंप आ गया, आपका घर टूट गया या कुछ ऐसा हो गया तो इंसान बिल्कुल होपलेस हो जाता है, ऐसा भी हो सकता है। या आपने घर में किसी की मृत्यु देख ली हो, उससे भी फ़र्क पड़ता है। और नेचुरल है कि ट्विन फ्लेम जर्नी में है तो डीएम आपको बिल्कुल ही शेक करके जाते हैं, उससे भी dark night of the soul में आप एक से ज़्यादा बार जीवन में आ सकते हैं। तो डॉली जी, आपको मेरे सवालों का, आपके अपने सवाल का जवाब मिल गया होगा। Actually dark night of the soul बहुत ही चैलेंजिंग स्टेज है, जो कि आपकी इंटेंस फीलिंग ऑफ लव या अनकंडीशनल लव का बहुत बड़ा टेस्ट है और ये टेस्ट यूनिवर्स के थ्रू डिज़ाइन किया गया है। The dark night of the soul आपको हेल्प करती है कि आप अवेयर हो जाएं कि आपने क्या करना है, क्या क्रिएट करना है, क्या मैनिफेस्ट करना है। असल में आपकी सोल क्या क्रिएट और क्या मैनिफेस्ट करना चाहती है, आप नहीं, आपका ईगो नहीं, आपकी इंटेलिजेंसी नहीं, आपकी नॉलेज नहीं। समझ रहे हैं इस बात को? यानी कि जो भी कुछ आपने देखा, पढ़ा, सीखा, उसके अलावा आपकी सोल क्या क्रेव कर रही है, किस चीज़ के लिए भाग रही है। आपको लव के साथ अलाइनमेंट में रहना है। सरप्राइज नहीं होगा कि आपको ट्विन फ्लेम जर्नी में रहते हुए एक से ज़्यादा dark night of the soul देखनी पड़े। यही मैं बता रही हूँ कि एक से ज़्यादा बार भी हो सकता है। आपको होपलेसनेस, सैडनेस एंड फियर का लगातार सामना करना पड़ सकता है। It is intentionally challenging time. It can be scary and extremely painful. ये सारी चीज़ों से होकर जब डिवाइन फेमिनाइन अपने आप में आती है, जब उसको अपने अंदर एक रोशनी नज़र आती है, वहीं से उसकी भाग्योदय शुरू हो जाता है। यही भाग्योदय जब हम ASTROLOGY से भी देखते हैं तो ये समय उस दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा, सूक्ष्म दशा से देखा जा सकता है। Dark night of the soul को भी जिस तरह से ट्विन फ्लेम जर्नी को देखा जाता है, उसी तरह से dark night of the soul को भी देखा जा सकता है।
बट डोंट वरी, क्योंकि आप अलाइन हो रहे हैं अपने ट्विन फ्लेम और अपने साथ एक नए ही लेवल ऑफ लव पर पहुँचने के लिए, ठीक है। यूजुअली सेपरेशन के बाद dark night of the soul आपको फील होता है। इसमें टोटल ब्रेकडाउन हो जाता है। ब्रेकडाउन कैसा? ब्रेकडाउन ऑफ कम्युनिकेशन, बिल्कुल बात करने बंद कर देते हैं, ना शक्ल दिखाई देती है, ना कोई बात होती है, ना कोई न्यूज़ मिलती है। तो इस टाइम में बिल्कुल अपने आप को बहुत ही स्ट्रांग रखने की ज़रूरत पड़ती है बार बार। हारमोनियस यूनियन को क्लेम करने के लिए आपको dark night of the soul से होकर गुजरना ही पड़ता है। ये एक स्टेप है, ठीक है। हारमोनियस यूनियन ट्विन फ्लेम से होने का मीनिंग ये है कि आप पहले खुद से हारमोनियसली यूनाइट हो जाएँ, क्योंकि आप खुद को ही प्यार नहीं कर रहे ना, इसलिए आपने अपने आप को अकेले कमरे में बंद कर लिया, आप किसी से बात नहीं करना चाह रहे, आप लगातार रो रहे हैं, सैड सॉन्ग सुन रहे हैं, गुस्सा कर रहे हैं, एंग्जाइटी में आ गए हैं, कुछ भी नहीं बोल रहे हैं समटाइम, कोई गुस्सा नहीं, कुछ नहीं, विदाउट एनी फेशियल एक्सप्रेशन आप घर में बैठे हैं, एक बस थोड़ा खा लिया पी लिया, बस जितना ज़रूरी है शरीर को उतना ही, तो कोई बात नहीं। इस तरह के एक्सपीरियंसेस होते हैं क्योंकि आपकी सोल इस तरह से अलाउ नहीं करती है बेसिकली, इसीलिए आपको तकलीफ़ होती है। आपकी सोल कहती है उठो जागो कुछ काम करो। आपके ट्रॉमाज आपके आम-, आपके सामने आने लग रहे हैं और आपकी चाइल्डहुड वुंडिंग भी सरफेस पर आ रही है। आप बचपन से लेके अब तक कहाँ कहाँ ट्रिगर हुए हैं, किस किस से ट्रिगर हुए हैं, कितना एक्सट्रीम पेन आपने झेला है या झेल रहे हैं, ये सारी चीज़ें आपके सामने आने लग जाती हैं। अगर आपके साथ भी ऐसा ही हो रहा है, it means you are just you are just upheaving and coming to new level of love and intimacy. विश्वास मानिए, ट्रस्ट कीजिए अपने डिवाइन जर्नी पर, अपने डिवाइन पाथ पर। Trust your own divine self. आप भी तो खुद एक डिवाइन है ना, तो क्यों घबराना। देन व्हाट टू डू, क्या करना चाहिए फिर आपको? Focus on your harmonious union with yourself first. कैसे करेंगे? मिरर एक्सरसाइज करनी चाहिए आपको। सिर्फ बैठे रहने, सोचते रहने, वीडियोस देखने से, सुनने से नहीं चलेगा काम। मिरर एक्सरसाइज करें, मेडिटेशन करें। The dark night of the soul is about your ego death. आपकी ईगो की भी डेथ होती है और हारमोनियस यूनियन ट्विन फ्लेम के लिए डिवाइन लव ही है। लॉ ऑफ अट्रैक्शन का काम शुरू कर दें। अट्रैक्ट डिवाइन लव सबसे पहले, ईश्वर का तो लव पहले प्राप्त करें, है ना। You will get the same. Collective consciousness के साथ आप काम करेंगे तो डिवाइन लव एंड पीस दोनों ही मिलेगा। कलेक्टिव कॉन्शियसनेस मतलब आप भी अपने आप को कॉन्शियसली काम करेंगे, हर तरह से अपने आप को जागरूक करेंगे, उधर से आपका डीएम भी कॉन्शियस होगा। So be conscious and sleep properly. नींद नहीं आती है, हम तकलीफ़ होती है, घर वाले भी परेशान हो जाते हैं, कुछ मेंटल डिजीज़ का ही नाम देने लग जाते हैं और बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं कि बिगड़ने लगती हैं। आपको डर लगने लगता है, क्या मैं मौत की तरफ़ बढ़ रहा हूँ या बढ़ रही हूँ? क्या मुझे अब मर जाना चाहिए? क्या मेरा एंड आ गया है? इस तरह का डर, वही मैं कह रही हूँ ना, इस फियर से भी निकलने की ज़रूरत है। There is no suffering and there is no death इस चीज़ को भी समझ लीजिए सफरिंग आपके दिमाग से ही होती है। इसीलिए the purpose of a dark night of the soul is bring you to the love प्यार की तरफ़ लेकर आता है। प्यार किससे? Self love not to show you the suffering is glorious ये शो करने के लिए नहीं है। सफरिंग ह्यूमन बीइंग का कोई प्रोडक्ट है ही नहीं। सफरिंग आपकी सोल कभी चाहती ही नहीं। तो जब आप सुप्रीम पावर से अलाइनमेंट में आ जाते हैं तो आपकी होल रियलिटी आपकी शिफ्ट हो जाती है। इसीलिए कह रही हूँ trust the higher self of your own twin flame and trust your own divine self because love is everything आपके अंदर का जो इनर चाइल्ड है, उसको भी पहचानने की कोशिश करें, अच्छे से सोएँ, अपने कॉन्शियस माइंड से काम करें और best to be aware of suffering and investigate the cause जितना ज़्यादा हो सके इसका कारण क्या है उसको जानने की कोशिश करें। वो जो मैं बोल रही हूँ ना कि आपके बचपन के जो वुंड्स हैं वो सामने आते हैं। इट मीन्स आप अकेले बैठ के कम से कम अपने ज़िंदगी के, आप अठारह के हैं, अट्ठाईस के हैं, अड़तीस के हैं, अट्ठावन के हैं, जितने की भी एज के हैं, ठीक है? बचपन तो सबका ही बीता ना, जितने भी समय के आप हैं, जिस भी एज के हैं। तो आपको ये देखना है कि कहाँ गलती आपसे हुई, कहाँ दूसरों से हुई, कहाँ मैं सही कर सकता था, उस उस पॉज पर जाएँ, उसको पॉज करें, उस कनेक्शन पर वापस जाएँ। तो यही मैं कह रही हूँ कि जो इस all in all connection all in all reading में ये बता देती हूँ कि dark night of the soul एक बार से ज़्यादा कई बार आप झेल सकते हैं, हो सकता है, फील हो सकता है, लेकिन एक बार जब एंड हो गया ना, जब आपने मान लीजिए दो या तीन बार अपनी पूरी लाइफ में इतने हर तरह के पेन एंड अब्यूजेस और इस तरह के ट्रॉमास आपने देखे हैं, समझे हैं, एक बार ये ख़त्म हो गया ना, देन फिर उसके बाद दोबारा नहीं होता। किसी ने पूछा था can it be never ending, हमेशा होता रहेगा, क्योंकि एक डर सा बैठ जाता है कि मेरी लाइफ में ना कभी भी कुछ भी हो जाता है। दो साल अच्छे जाते हैं तो चार साल ऐसे ट्रॉमा के जाते हैं कि मैं, मुझे लगता है कि अब तो शायद ख़त्म ही हो जाना चाहिए। तो ऐसा कई बार प्लानिटरी पोजीशंस के वजह से होता है और कई बार आपके दोषों के कारण भी होता है। अगर हम ASTROLOGY और देखिए ये सभी चीज़ें इंटरकनेक्टेड हैं, किसी पर आप विश्वास करें या ना करें, यूनिवर्स विश्वास करता है। ये सभी कुछ इंटरकनेक्टेड है। आपका स्पिरिचुअलिटी, आपका ट्विन फ्लेम, आपकी ASTROLOGY, आपकी टैरो रीडिंग, आपकी यूनिवर्स से बातें करना, लोअर टेक्निक या पास्ट लाइफ रिग्रेशन जो भी आप करवाते हैं वो बहुत ज़रूरी। अच्छा, ये भी देख लीजिए, अगर dark night of the soul आप ASTROLOGY से जान सकते हैं तो ज़रूर आइएगा। टैरो रीडिंग से भी आप, मैं आपको CONSULTATION देकर बहुत अच्छी तरीके से आपको हील करने की कोशिश करूँगी। दूसरा, अगर आप पास्ट लाइफ रिग्रेशन करवाते हैं तो वो भी आपके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि ये पास्ट लाइफ से ही रिलेटेड है। जैसे ट्विन फ्लेम जर्नी रिलेटेड है, ऐसे ही ये सारे वुंड्स हैं जो हमारी सोल पिछले जन्म से लेकर अब तक लेकर आती है। तो इसीलिए the dark night of the soul किसी के लिए बहुत ही ज़्यादा, बस इसको इसी तरह से बोल सकते हैं, किसी के लिए बहुत ज़्यादा पेनफुल है, किसी के लिए थोड़ा पेनफुल है। अब थोड़ा और ज़्यादा की इंटेंसिटी कितनी है, क्या परसेंटेज है, वो तो कोई कैसे निकाल सकता है, बहुत ही मुश्किल है। देखिए, अगर इसके बारे में थोड़ा बहुत और जानना है आपको, dark night of the soul या फिर पास्ट लाइफ या फिर लाइफ में आगे क्या होता है, क्या है ये पेन्स, क्या वुंड्स हैं, किस तरह से आप इसको, या स्पिरिट्स क्या हैं, क्या हम वाकई आत्माएँ हैं और वो सब कुछ वुंड्स लेकर आते हैं, तो उसके लिए डोलोरेस कैनन की बुक पढ़ लीजिए या फिर वीडियो है यूट्यूब पर, उसको देख लीजिए, three waves of volunteers and the new earth. मैं आपको लिंक भी सेंड कर देती हूँ या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उसे ज़रूर देखिएगा। समझ आए तो ज़रूर अच्छे तरीके से लाइफ को बिताएँ, परेशान ना हो किसी भी तरीके से। मैं आपके साथ हूँ ही, वीडियो पर बने रहें। धन्यवाद।